नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का today Talk के इस वीडियो में। दोस्तों मैं महावीर आपके लिए लेकर आया हूं Computer से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन इस वीडियो में, जो लगभग सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हाल ही में मैं बात करूं तो राजस्थान पुलिस का एग्ज़ाम आने वाला है, दिल्ली पुलिस का एग्ज़ाम आने वाला है, बाकी जो रेलवे के एग्ज़ाम होते हैं, एसएससी के एग्ज़ाम होते हैं, हर एग्ज़ाम में Computer से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऐसे में ये वीडियो दोस्तों आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला। बात करें राजस्थान पुलिस की तो इसमें लगभग दस क्वेश्चन आपके पूछे जा सकते हैं और ऐसे ही दिल्ली पुलिस में काफ़ी अच्छे क्वेश्चन आपसे Computer से पूछे जाएंगे। और आप बने रहिए मेरे साथ में वीडियो के एंड तक। इस वीडियो को देखने के बाद में हंड्रेड परसेंट आपके बेनिफिट होगा, साथ ही दोस्तों आपकी रिविज़न और आपका खुद का एक टेस्ट भी हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो के एंड में आप मेरे को बताना कि आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो तो चलिए दोस्तों फटाफट से पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है दोस्तों, Computer निम्नलिखित में से कौन सा कार्य करने में सक्षम नहीं है? इम्प्यूटिंग, प्रोसेसिंग, अंडरस्टैंडिंग, आउटपुटिंग। बताइए, अगर आपने पढ़ रखा है तो ज़रूर आप इसका Answer सोच लीजिएगा। तो दोस्तों इसका सही Answer होने वाला है अंडरस्टैंडिंग। दोस्तों Computer के अंदर अंडरस्टैंडिंग की क्षमता नहीं होती है, तो Computer अंडरस्टैंडिंग करने में सक्षम नहीं है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा किया जाता है? ठीक है, कोई भी इनपुट होता है तो उसका आउटपुट में रूपांतरण है कौन सी डिवाइस करती है? CPU, input output unit, storage या फिर मेमोरी। बताइए दोस्तों इसका Answer क्या होगा? तो इसका Answer होगा दोस्तों सीपीयू। सीपीयू के अंदर वो क्षमता होती है जो इनपुट को आउटपुट में चेंज करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, अधिकांश प्रोडक्ट्स पर प्रिंटेड लाइनों के पैटर्न को क्या कहते हैं? दोस्तों आप हर दिन कोई प्रोडक्ट खरीदते हो तो उसके ऊपर आप देखते हो कि कुछ लाइनें बनी होती है, उन लाइनों का जो पैटर्न होता है उसका मतलब क्या होता है? क्या उसको हम कोड कहते हैं, क्या उसको स्कैनर्स कहते हैं, क्या उसको प्राइसेस कहते हैं या उसको हम बार कोड कहते हैं? बताइए। ये बेसिक क्वेश्चन है और इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। एक बार आप इनको देख लेते हैं तो आपके Answer है वो एग्जाम में गलत नहीं होते हैं। दोस्तों इसका सही Answer होगा बार कोड। हम उसको बार कोड बोलते हैं और बार कोड्स को हम स्कैन कर सकते हैं अपने मोबाइल की सहायता से और उस प्रोडक्ट के बारे में जान सकते हैं। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग किस पीढ़ी की देन है? मल्टी प्रोग्रामिंग का प्रयोग है वो किस पीढ़ी की देन है? बताइए, प्रथम, द्वितीय, तृतीय या फिर चतुर्थ, कौन सी पीढ़ी की देन है मल्टी प्रोग्रामिंग? तो दोस्तों मल्टी प्रोग्रामिंग तृतीय पीढ़ी की देन है। इसका सही Answer होगा तृतीय पीढ़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मनुष्य की स्मरण शक्ति Computer की तुलना में होती है सामान्य, उच्च, निम्न या फिर बहुत अधिक। दोस्तों अगर हम Computer और इंसान का माइंड अगर हम कंपेयर करें तो तुलना करें तो किसका माइंड है वो अधिक शक्तिशाली हो सकता है, या फिर मनुष्य का दिमाग सामान्य या उच्च है या निम्न है, बताइए, या बहुत अधिक Computer से है। तो इसका सही Answer होगा दोस्तों सामान्य। अगर हम Computer से इंसान के दिमाग को कंपेयर करवाएं तो वो सामान्य मिलेगा आपको। इसके बाद में दोस्तों बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किसने किया था? जो इंटीग्रेटेड सर्किट चिप Computer के अंदर लगाई जाती है उसका आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों इसका आविष्कार किया था ऑप्शन में Charles Babbage, C V Raman, Robert Noyce, J S Kilby. सही ऑप्शन जरूर सोचिएगा और लास्ट में मेरे को जरूर कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा कि सर मेरे इतने क्वेश्चन सही हुए हैं। इसके बाद में इसका देखें Answer, तो इसका सही Answer होगा J S Kilby. J S Kilby ने इंटीग्रेटेड सर्किट चिप का विकास किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Computer में डेटा किसे कहा जाता है? ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। Computer में डेटा किसे कहा जाता है? जो Computer में चिन्ह होते हैं उनको, या फिर संख्या को, या फिर दी गई सूचनाओं को, या चिन्ह और संख्यात्मक सूचनाओं को किसे कहा जाता है Computer के अंदर डेटा? तो इसका दोस्तों सही Answer होने वाला चिन्ह व संख्यात्मक सूचना को। चिन्ह और जो संख्यात्मक सूचनाएं होती है उसको हम डेटा कहते हैं Computer की भाषा में। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, Computer की मुख्य मेमोरी कौन सी होती है? Computer के अंदर जो मेमोरीज होती है उसके अंदर मुख्य मेमोरी कौन सी होती है? बाहरी, भीतरी, सहायक या फिर ये सभी। देखिए बाहर एक मेमोरी होती है Computer में जो लगाई जाती है, एक इंटरनल मेमोरी होती है, एक सहायक मेमोरी होती है। तो इनमें से जो मुख्य मेमोरी है वो कौन सी है? तो दोस्तों मुख्य मेमोरी होगी भीतर की मेमोरी, जो इंटरनल स्टोरेज जिसको हम बोलते हैं वो मेमोरी होती है मुख्य मेमोरी। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है माइक्रो प्रोसेसर जो Computer का मस्तिष्क होता है, तो ये क्या सॉफ्टवेयर है, माइक्रोचिप है, हार्डवेयर है या फिर ये तीनों है, बताइए। दोस्तों इसका सही Answer होगा माइक्रोचिप। माइक्रो प्रोसेसर जो Computer का मस्तिष्क होता है वो होता है माइक्रोचिप, तो इसका सही Answer होगा माइक्रोचिप। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, सर्वप्रथम पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया था? तो पंच कार्ड का प्रयोग किसने किया? Charles Babbage, Joseph Mary, Robert Noyce या जे एस किल्बी। इसका दोस्तों सही Answer होगा जोसेफ मेरी। जोसेफ मेरी ने सर्वप्रथम पंच कार्ड है उसका यूज किया था। निम्न में से कौन रैम नहीं है? जो ऑप्शन है इसमें से रैम कौन सी नहीं है? D RAM, S RAM, P RAM या फिर फ्लैश।
सही ऑप्शन क्या होगा इसका दोस्तों? सही ऑप्शन होगा पी रैम। पी रैम किसी भी प्रकार की रैम नहीं है, तो ये ऑप्शन आपका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, डॉट मैट्रिक्स किस उपकरण की किस्म है? डॉट मैट्रिक्स जो है वो किस उपकरण की किस्म है? इसमें सबसे पहला है आपका ऑप्शन प्रिंटर, उसके बाद में स्कैनर, उसके बाद में माउस या फिर कीबोर्ड। सही ऑप्शन है इसका आपका प्रिंटर। प्रिंटर जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। इसके बाद में दोस्तों बात करें नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो सबसे तेज Computer होता है, कौन सा Computer है जो सबसे तेज होता है? Mini computer, micro computer, main frame computer या सुपर Computer. दोस्तों इसका तो मेरे हिसाब से जिसने Computer थोड़ा बहुत भी पढ़ रखा है उसको इसका सही आंसर आता होगा। तो इसका सही आंसर होगा सुपर Computer. सुपर Computer सबसे फास्ट Computer है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, माइक्रोसो माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का Computer है? जो माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का Computer है ये आपको बताना, प्रथम पीढ़ी, द्वितीय पीढ़ी, तृतीय पीढ़ी या फिर चतुर्थ पीढ़ी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा चतुर्थ पीढ़ी का। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में निर्मित परम Computer किस प्रकार का Computer है? Micro computer, mini computer, main frame computer या फिर सुपर Computer. भारत में जो परम नाम का Computer है वो किस प्रकार का Computer है? तो इसका दोस्तों सही आंसर होगा सुपर Computer. सुपर Computer है भारत में निर्मित परम Computer. और इसके बाद दोस्तों अगला क्वेश्चन है, गणना संयंत्र एबाकस का आविष्कार किस देश में हुआ था? एबाकस जो है उसका आविष्कार किस देश में हुआ था? तो उसका सही आंसर इसका ऑप्शन है भारत, अमेरिका, चीन या फिर यूनान। भारत, अमेरिका, चीन या फिर यूनान। तो इसका सही आंसर होगा चीन। चीन के अंदर जो एबेकस है उसका निर्माण या आविष्कार हम कह सकते हैं हुआ था। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, I M A C एक प्रकार का है, क्या है दोस्तों ये? मशीन, प्रोसेसर, प्रोग्राम या फिर रजिस्टर। तो दोस्तों I M A C एक प्रकार का मशीन है, इसका सही आंसर होगा मशीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, एनालिटिकल इंजन का निर्माण किसने किया था? एनालिटिकल जो इंजन है उसका निर्माण किसने किया था? जी एकल, एवा वेलेस, चार्ल्स बेबेज या फिर सीमेन कोर्सकोप। तो इसका सही आंसर होगा चार्ल्स बेबेज ने इसका आविष्कार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, Computer के विकास में सर्वाधिक योगदान किसका है? चार्ल्स बेबेज का, जोसेफ जैक्यूड का, ब्लेज पास्कल का या फिर वॉन न्यूमान का। सबसे अधिक जो योगदान है Computer के क्षेत्र में वो किसका है? तो सही ऑप्शन होगा दोस्तों वॉन न्यूमान। वॉन न्यूमान है, इसने सबसे ज़्यादा Computer के क्षेत्र में योगदान दिया है। Computer के विकास में, Computer को एक नई है सोच देने में, Computer के एक नया विकास करने में, या जितनी भी जो भी पीढ़ियां हैं उनके अंदर वॉन न्यूमान का बहुत ही ज़्यादा योगदान है। इसके बाद में दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? जो चुंबकीय डिस्क होती है उसके ऊपर किस पदार्थ की परत होती है? Iron oxide, sodium peroxide, magnesium oxide या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आयरन ऑक्साइड की परत उसके ऊपर होती है। तो दोस्तों ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा कि सर ऐसे वीडियो और लेकर आइए। अगर आप डिमांड करेंगे तो आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो और अधिक देखने को मिल जाएंगे, आपके लिए मैं बना के लाऊंगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं और कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसा लगा, आपने कितना स्कोर किया और आगे आप ऐसा वीडियो चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।